Good morning friends, I am Harveer Saradhana. Welcome to my YouTube channel Sangyan pratiyogi sansthan। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं 25 व 26 मई के करंट अफेयर्स की। जैसा कि दोस्तों, हम हर सोमवार को करंट अफेयर्स और अन्य कोई भी क्लासें नहीं लेते हैं, हम मंडे की अवकाश रखते हैं। तो देखिए, हम पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रमंडल दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों, राष्ट्रमंडल दिवस की बात करते हैं हम। तो देखिए, राष्ट्रमंडल दिवस कब मनाया गया? ये ये 24 मई को। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। बात करते हैं राष्ट्रमंडल देशों की। तो राष्ट्रमंडल देश हैं दोस्तों अभी कितने हैं? 54, यानी चौवन राष्ट्रमंडल देश हैं। राष्ट्रमंडल में जो चौवनवा देश शामिल हुआ था वो दोस्तों रवांडा है। ये एसएससी सीजीएल में पूछा गया है, लेकिन जब भी राष्ट्रमंडल की बात होती है तो हम अपडेट करते हैं। तो आपको ये भी पूछा जा सकता है आगे कोई भी एग्जाम में कि राष्ट्रमंडल जो चौवनवा देश राष्ट्रमंडल में शामिल हुआ था वो कौन सा है। ठीक है, बात करते हैं दोस्तों। तो देखिए, तो देखिए जो देश ब्रिटिश उपनिवेश हुआ करते थे उन्हें राष्ट्रमंडल देश कहा जाता है। ये चौवन देश हैं अभी दोस्तों, और चौवनवा देश कौन सा है? रवांडा है। ये भी आपको पता होना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, जो राष्ट्रमंडल देश हैं यानी कॉमनवेल्थ कंट्रीज हैं, इनमें उच्चायुक्त नियुक्त किए जाते हैं, जबकि अन्य देशों में राजदूत नियुक्त किए जाते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए। सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। तो देखिए दोस्तों, हाल ही में भारत और बांग्लादेश के मध्य कितने नए आमद बंदरगाह जोड़े गए हैं? आमद बंदरगाह का मतलब है दोस्तों जिसका उपयोग भारत भी करता हो और बांग्लादेश भी। तो अभी कुछ बंदरगाह और जोड़े गए हैं, तो वो कितने हैं ये आपसे पूछा जाएगा। तो दोस्तों वो कितने हैं? पाँच और जोड़े गए हैं। और पहले कितने जुड़े हुए थे दोस्तों? पहले छः थे, पाँच अभी और जोड़ दिए तो टोटल तो ग्यारह हो गए, लेकिन हाल ही में कितने जोड़े गए वो आपसे पूछा गया है। तो ये कितने हैं? पाँच। बांग्लादेश की बात करते हैं तो यहाँ की, यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं वो दोस्तों शेख हसीना है। यहाँ के राष्ट्रपति अब्दुल हामिद है। यहाँ की जो कैपिटल है वो है दोस्तों ढाका है। तो देखिए मुद्रा टका है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि प्रधानमंत्री शेख हसीना, राष्ट्रपति अब्दुल हामिद, कैपिटल ढाका और यहाँ की जो मुद्रा है वो टका है दोस्तों। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। और भारत और बांग्लादेश के मध्य संप्रति सैन्य अभ्यास भी होता है, तो ये भी आपको नॉलेज में होना चाहिए। आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन की बात करते हैं तो देखिए, वैश्विक सी ओ टू उत्सर्जन किस वर्ष के स्तर पर पहुंच गया है? तो दोस्तों अभी हाल ही में लॉकडाउन के कारण क्या हो रहा है दोस्तों कि सी ओ टू का जो उत्सर्जन है वो कम हो रहा है, इसलिए जो 2006 का लेवल था CO2 का उत्पाद जो उत्सर्जन होता था उस लेवल पर पहुँच गया है। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? 2006 2006 के लेवल पर पहुँच गया है। CO2 दोस्तों क्या है, इससे क्या जो ग्रीन हाउस गैस है ये CO2, CO2 हो गई, मैथेन हो गई, ये कैसी गैसें हैं दोस्तों? ग्रीन हाउस गैसेज हैं, यानी ताप हरित गृह प्रभाव वाली गैसें मानी जाती हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार। तो देखिए क्वेश्चन नंबर चार की बात करते हैं तो देखिए फसलों को टिड्डी एवं खरपतवार से बचाने के लिए कौन से राज्य में किसान जागरूकता अभियान शुरू किया गया है? तो दोस्तों अभी फसलों को एक तो टिड्डी, क्योंकि दोस्तों टिड्डी का अटैक पाकिस्तान, भारत, भारत में मुख्य रूप से कौन-कौन से राज्य, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, इनमें ज़्यादा इनका नुकसान होता है दोस्तों। और बात करते हैं तो अभी किसने जागरूकता अभियान शुरू किया है, तो ये दोस्तों ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा, उत्तर प्रदेश। बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, तो यहाँ के दोस्तों सीएम योगी आदित्यनाथ हैं, यहाँ के गवर्नर आनंदीबेन पटेल हैं, यहाँ की कैपिटल लखनऊ है, लखनऊ की चिकन की कढ़ाई प्रसिद्ध है, लखनऊ को नवाबों का शहर कहते हैं, और यहाँ का जो राष्ट्रीय उद्यान है वो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान आप याद रखें, ठीक है। आगे हम बात करते हैं दोस्तों, तो देखिए नेक्स्ट हम चलते हैं question number five. Question number five की बात करते हैं तो देखिए भारत में लॉकडाउन से कितने प्रतिशत विकलांगों को कठिनाइयों का सामना करना पड़ा? तो भारत में दोस्तों लॉकडाउन चल ही रहा है और लॉकडाउन जो काफ़ी कर्फ्यू में परिवर्तित हो गया था पहले, तो उसमें जो विकलांग हैं उनको बहुत ज़्यादा कठिनाई का सामना करना पड़ा। तो ये कितने परसेंट विकलांगों को दोस्तों? तिहत्तर परसेंट, यानी बहुत ज़्यादा हो गया। तो इतने जो विकलांग हैं उनको कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। ये दोस्तों ये डेटा किसने लॉन्च किया है? ये डेटा लॉन्च किया है दोस्तों national centre for promotion employment for disable people, यानी ये एक संस्थान है, एक ऑर्गेनाइजेशन है उसके अनुसार, ठीक है। तो देखिए नेक्स्ट हम बात करते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर छः, नील नदी। नील नदी पर इथोपिया की मेगा परियोजना देश की नदी के जल को नियंत्रित करने की अनुमति दे सकती है। नील नदी की लंबाई कितनी है? तो दोस्तों अभी इथोपिया में एक डैम बनाया जा रहा है इस पर, तो जो डैम बनाया जा रहा है उसके कारण जो यहाँ की इथोपिया की जो मेगा परियोजना है जो करीब साढ़े छः गीगावाट की मानी जा रही है, वहाँ पर डैम बना बनाया गया है। 2011 में कंस्ट्रक्शन शुरू हुआ था और अभी वो पूरा हो गया है। तो दोस्तों ये तो बात है मेगा परियोजना की। बात करते हैं तो नील नदी की लंबाई कितनी है दोस्तों? तो आपके सामने ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन दे रखे हैं दोस्तों। तो आपका आंसर हो जाएगा छियासठ सौ पचास किलोमीटर। दोस्तों नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है। और बात करते हैं दोस्तों तो ये इसका दो शाखाओं में उद्गम होता है। इथोपिया की टाना झील से तो निकलती है, इथोपिया की टाना झील, वहाँ से तो ब्लू नील निकलती है यानी नीली नील। और दोस्तों सूडान की एक लेक नौ है, वहाँ से निकलती है दोस्तों वाइट नील। तो ये दोनों मिलकर के और नील नदी का निर्माण करते हैं। तो अभी हम आगे तो देखिए आगे हम बात करते हैं। तो देखिए नील नदी के बारे में हम बात करते हैं दोस्तों। तो नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है जिसकी लंबाई छियासठ पचास किलोमीटर है। ब्लू नील एवं व्हाइट नील मिलकर नील नदी का निर्माण करती हैं। ब्लू नील का उद्गम इथोपिया की टाना झील से होता है। और बात करते हैं दोस्तों व्हाइट नील का उद्गम सूडान से होता है। नील नदी पर विक्टोरिया झील भी युगांडा में बनी हुई है। तो ये भी कई बार पूछा जाता है दोस्तों, विक्टोरिया झील कहाँ पर बनी हुई है? युगांडा में, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। आगे हम बात करते हैं दोस्तों, तो देखिए क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात की बात करते हैं तो हाल ही में किस राज्य की खुडोई पहल को कोविड नाइन्टीन से लड़ने में विश्व की सर्वश्रेष्ठ दस पहलों में शामिल किया गया है? तो दोस्तों अभी खुडोई पहल शुरू की गई है कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए। तो दोस्तों ये कौन से राज्य की है? ये मणिपुर की है दोस्तों। मणिपुर की बात करते हैं तो यहाँ के सीएम कौन है दोस्तों? एन वीरेंद्र सिंह। यहाँ के राज्यपाल कौन है दोस्तों? नजमा हेपतुल्ला। और यहाँ की कैपिटल आप जानते ही हो, मणिपुर की क्या है दोस्तों? इम्फाल है, ठीक है। तो देखिए यहाँ के मुख्यमंत्री एन वीरेंद्र सिंह, मणिपुर के राज्यपाल नजमा हेपतुल्ला। मणिपुर की लोकटक झील प्रसिद्ध है जिसमें केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है। और दोस्तों जो तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है वो कौन सा है दोस्तों? यह है केबुल लामजाओ, यानी मणिपुर में ही है, लोकटक झील के अंदर। बात करते हैं दोस्तों तो देखिए सीजीएल में पूछा गया था अभी क्वेश्चन कि तैरता हुआ पोस्ट ऑफिस कहाँ पर है? तो दोस्तों वो डल झील पर है, डल झील श्रीनगर में। तो वो भी आगे आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम, तो देखिए हाल ही में विश्व की सबसे अधिक वेतन पाने वाली एथलीट कौन बन गई है? तो दोस्तों देखिए अभी तक तो क्या जो टेनिस प्लेयर है सेरेना विलियम्स यूएसए की, अमेरिका की सेरेना विलियम्स, वो टॉप वेतन पाने वाली महिला एथलीट थी। लेकिन अभी ये रिकॉर्ड किसने तोड़ दिया दोस्तों? Naomi Osaka. Naomi Osaka कहाँ की है दोस्तों? जापान की है।
और एस्ले बार्टी कहाँ की है दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया की है। और सिमोना हालेप कहाँ की है दोस्तों? ये रोमानिया की है। आपको पता होना चाहिए कि सिमोना हालेप के बारे में भी कई बार एग्जाम पूछा है, आरआरबी जेई में पूछ लिया था दोस्तों कि कौन से देश से संबंध है। तो देखिए आपको ध्यान रखना है, नाओमी ओसाका तो अभी सबसे ज़्यादा वेतन पाने वाली एथलीट बन गई हैं। इन्होंने किसका रिकॉर्ड तोड़ा है? सेरेना विलियम्स का। लेकिन आपको इनका संबंध देशों से भी याद रखना है। नाओमी ओसाका जापान से है, एस्ले बार्टी ऑस्ट्रेलिया से है, सिमोना हालेप रोमानिया से है, सेरेना विलियम्स कहाँ से है दोस्तों? अमेरिका से। ऐसे ही टेनिस जो पुरुष प्लेयर हैं वो भी आपको ध्यान रखने हैं दोस्तों। तो आपको ध्यान रखना है जो राफेल नडाल है दोस्तों वो कहाँ के हैं? राफेल नडाल वो स्पेन के हैं। रोजर फेडरर वो स्विट्जरलैंड के हैं दोस्तों। और सर्बिया के कौन है दोस्तों? सर्बिया के भी आपको बताना है नोवाक जोकोविच। सर्बिया के कौन है दोस्तों? नोवाक जोकोविच। ध्यान रखना फिर से, राफेल नडाल स्पेन के हैं। और बात करते हैं रोजर फेडरर वो कहाँ के हैं दोस्तों? स्विट्जरलैंड के। और नोवाक जोकोविच कहाँ के हैं दोस्तों? सर्बिया के हैं। कई एग्जाम्स में पूछा गया है ये भी। और एक डोमिनिक थिएम भी आपको ध्यान रखना है, वो ऑस्ट्रिया के हैं। तो ये बेस्ट पुरुष टेनिस प्लेयर हो गए और ये बेस्ट महिला टेनिस प्लेयर हो गए। ठीक है, आगे हम बात करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ की हम बात करते हैं दोस्तों। तो देखिए हाल ही में मोहित बघेल का निधन हो गया, वह क्या थे? तो दोस्तों आपको बताना है कि मोहित बघेल क्या थे। तो दोस्तों वो क्या थे? अभिनेता थे, जिनका अभी बहुत कम आयु में कैंसर के कारण 26 वर्ष की उम्र में उनका क्या हो गया है दोस्तों? निधन हो गया है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, आगे हम बात करते हैं दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर 10, क्वेश्चन नंबर 10 की हम बात करते हैं। तो देखिए केयर रेटिंग के अनुसार वित्त वर्ष 2021 में भारत के कच्चे तेल के आयात में कितने प्रतिशत गिरावट हो सकती है? तो दोस्तों क्या है कि अभी कोविड नाइन्टीन के कारण ही मुख्य रूप से सारी समस्याएँ जो उत्पन्न है फिलहाल वो तो कोविड नाइन्टीन के कारण ही है। तो अभी क्या जो व्हीकल्स हैं वो कम चल रहे हैं, इस वजह से क्या है कि दोस्तों जो क्रूड ऑयल का जो हम आयात करते हैं उसमें केयर रेटिंग एजेंसी के अनुसार कितना परसेंट, 8.9% गिरावट देखी जा सकती है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। तो देखिए क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर तो देखिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं जो हमने आपको सैटरडे को, संडे को क्वेश्चन दिया था दोस्तों। तो देखिए, चीन द्वारा line of actual control LAC का उल्लंघन बहुत अधिक किया जा रहा है चीन के द्वारा, जिनमें सर्वाधिक उल्लंघन कहाँ किया गया दोस्तों? तो देखिए, चाइना अभी क्या LAC line of actual control है, और चाइना के साथ जो रेखा है भारत की, जो सीमा रेखा है वो मैकमोहन रेखा कहलाती है दोस्तों, आपको ये भी पता होना चाहिए। और अभी चाइना कहाँ ज़्यादा उल्लंघन कर रहा है सीमा का, तो देखिए आपके सामने ऑप्शन रखता हूँ मैं। एक तो है दोस्तों गैलवान घाटी, एक है पेंगोंग त्सो, एक है डूमे चेले। तो दोस्तों सभी में जा सर्वाधिक उल्लंघन हो रहा है, यानी जो चाइना है जो गैलवान घाटी, पेंगो पेंगोंग त्सो, डोमे चेले, इन क्षेत्रों में ज़्यादा उल्लंघन कर रहा है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। बात करते हैं चाइना की दोस्तों, तो चाइना की जो चाइना के अभी राष्ट्रपति हैं वो शी जिनपिंग है, और चाइना की कैपिटल बीजिंग है, और चाइना की मुद्रा आपको ध्यान रखनी है दोस्तों, चाइना की मुद्रा क्या है? रेन मिनबी। और दोस्तों जापान की क्या है? येन है। ठीक है, जापान के बारे में भी अभी नाओमी ओसाका के बारे में हमने पढ़ा था, तो वहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं वो शिंजो आबे हैं। और बात करते हैं दोस्तों कैपिटल जापान की टोक्यो है, और वहाँ की मुद्रा येन है। चाइना की मुद्रा तो रेन मिनबी है दोस्तों, युआन मत कर देना कभी, रेन मिनबी यहाँ की मुद्रा है, कैपिटल बीजिंग है, और यहाँ के राष्ट्रपति शी जिनपिंग है। आगे हम बात करते हैं दोस्तों, तो देखिए कल हमने क्वेश्चन दिया था सेकंड वाला, जो आपसे हमने कहा था सौ शब्दों में लिखना है। तो देखिए ये क्वेश्चन है दोस्तों, हुनर हाट क्या है, सौ शब्दों में हमने आपसे लिखवाया था, क्योंकि ये यूपीएससी वगैरह में आपसे बहुत पूछा जाएगा। तो दोस्तों ये क्या है, जो हुनर हाट है ये मेनली जो हमारे मोदी जी ने आत्मनिर्भर भारत की पहल की गई थी और मेड इन इंडिया जो योजना चलाई गई थी वो ज़्यादा सफल नहीं हुई, लेकिन उन्हीं को बढ़ावा देने के लिए ये पहल शुरू की गई है दोस्तों। तो देखिए आगे हम बात करते हैं, कोरोना वायरस महामारी के बीच देश में एक बार पुनः हुनर हाट का आयोजन किया जाएगा। अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय के अनुसार हुनर हाट का आयोजन सितंबर 2020 सितंबर 2020 में लोकल से ग्लोबल थीम के साथ किया जाएगा। यानी दोस्तों जो लोकल है वही ग्लोबल बनता है, तो ये इस थीम के साथ हुनर हाट का क्या किया जाएगा दोस्तों, दोबारा से आयोजन किया जाएगा। आगे हम बात करते हैं तो देखिए बीते पाँच वर्ष में पाँच लाख से अधिक भारतीय दस्तकारों, शिल्पकारों को रोजगार के अवसर प्रदान करने वाले हुनर हाट के दुर्लभ हस्तनिर्मित स्वदेशी सामान आम लोगों में काफ़ी लोकप्रिय हुआ है। दूर दराज के क्षेत्रों के दस्तकारों, शिल्पकारों, कारीगरों, हुनर के उस्तादों को मौका देने वाला हुनर हाट स्वदेशी हस्तनिर्मित उत्पादन का प्रमाणिक ब्रांड बन गया है दोस्तों। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं तो देखिए इस संबंध में जानकारी देते हुए अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय, अल्पसंख्यक जो दोस्तों कार्यों के जो मंत्री हैं वो कौन है हमारे? मुख्तार अब्बास नकवी। उन्होंने क्या बताया, हुनर हाट में सोशल डिस्टेंसिंग, साफ सफाई, सैनिटाइजेशन और मास्क आदि की विशेष व्यवस्था की जाएगी। तो ये भी आपको, तो देखिए इसमें एक जान भी जहान भी, इसमें क्या है दोस्तों, जान भी जहान भी पवेलियन होगा जहां लोगों को पैनिक नहीं, प्रिकॉशन की थीम पर जागरूकता पैदा करने वाली जानकारी दी जाएगी। और दोस्तों हुनर हाट योजना के माध्यम से पारंपरिक शिल्प कला रोजगार सृजन को बढ़ावा दिया जा रहा है। हुनर हाट के आयोजन के माध्यम से उत्पादों की बाजार तक पहुंच भी आसानी से बन सकेगी। देखिए मेन उद्देश्य दोस्तों इसका क्या है, मेन उद्देश्य है कि भारत के अंदर ही ज़्यादा से ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग हो, नए नए उत्पाद बन पाएँ, ये इसका मुख्य उद्देश्य है। और इसकी थीम आपको मैं बता ही चुका हूँ क्या है दोस्तों, लोकल से ग्लोबल। तो ये आपको मेन बात ध्यान रखनी है। आगे हम बात करते हैं दोस्तों, तो देखिए आज के क्वेश्चन, आज का क्वेश्चन है पहला दोस्तों, तो अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है और इसके बारे में अधिकतम लिखना है, क्यों मनाया जाता है, कैसे, क्या है, ये सारी बातें। और आज का जो क्वेश्चन है दोस्तों यूपीएससी के लिए, वो बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है, तो आपको ध्यान रखना है। हांगकांग संकट और राष्ट्रीय सुरक्षा कानून 150 शब्दों में लिखना है। तो देखिए दोस्तों ये था आज का करंट अफेयर्स जो आप रेगुलर देख रहे हो। दोस्तों एग्जाम छोड़ दीजिए, एग्जाम में तो आप सारे क्वेश्चन फॉलो अप करके आओगे, सारे क्वेश्चन आसानी से हल कर पाओगे, लेकिन दोस्तों आपकी नॉलेज भी दिन प्रतिदिन बहुत ज़्यादा सुधरती जाएगी। आप ज़्यादा नहीं, छः महीना छः महीने के करंट अफेयर्स के साथ जुड़ जाइए, उसके बाद आप अपने अंदर सुधार देखिए कितना ज़बरदस्त आता है। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। वीडियो को शेयर करते रहें और अपने दोस्तों को लाइक और कमेंट और शेयर करने के लिए बोलते रहें। धन्यवाद।